तो कहानी की शुरुआत होती है और हमें पियरे को दिखाया जाता है जो कि शीशे के पीछे से मैरी को देख रहा होता है। दरअसल यहाँ पर हम जान पाते हैं कि पियरे अपने फ्रेंड हेनरी के साथ यहाँ पर आया हुआ था और हेनरी मैरी के सिस्टर से शादी करने वाला था। यहाँ हम जान पाते हैं कि पियरे और मैरी भी एक दूसरे से प्यार करते थे, जिसकी वजह से पियरे अब यहाँ पर मैरी के साथ फ्लर्ट करने लगता है। और इसी दौरान मैरी की मदर आकर ये सब कुछ देख लेती हैं, क्योंकि उसकी मदर को पियरे पसंद नहीं होता है, इसीलिए वो उसको उससे दूर रखती हैं। वहीं हम दूसरी तरफ़ देखते हैं कि हेनरी मैरी की सिस्टर से शादी करने वाला था, लेकिन जब वो मैरी को देखता है वैसे ही वो उसे पसंद करने लगता है और अब धीरे धीरे उसके लिए पागल होता जाता है। और उसे पता था कि पियरी और मैरी एक दूसरे से प्यार करते हैं, लेकिन फिर भी वो मैरी को प्यार करने लगता है। लेकिन जब मैरी के पेरेंट्स को ये बात पता चलती है, तब वो फ़ौरन मैरी की शादी हेनरी से करवा देते हैं। अब इन दोनों की शादी होने के बाद पियरे कुछ टाइम के लिए दूसरी कंट्री चला जाता है, लेकिन जब वो कुछ टाइम बाद वापस आता है तो उसके साथ एक जोहरा नाम की लड़की होती है। और जब हेनरी को इस बारे में पता चलता है तब वो मैरी को इस बारे में बताता है, क्योंकि पियरे के वापस आने से वो काफ़ी खुश थी, इसलिए एक दिन उससे मिलने के लिए उसके घर पे पहुँच जाती है, जिसके बाद अब पियरे मैरी को मना कर उसके साथ फ़िज़िकल होता है और वहीं पर उसके न्यूड फ़ोटोज़ भी क्लिक करता है। वहीं एक दिन हेनरी को जब मैरी के लॉकर से उसके कुछ न्यूड फ़ोटोज़ क्लिक हुए मिलते हैं, तब वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और काफ़ी गुस्से में वो मैरी से इस बात के बारे में पूछने लगता है। तब यहाँ पर मैरी बताती है कि वो पियरे से काफ़ी प्यार करती है और उसने बस पेरेंट्स के दबाव में आकर उससे शादी की थी। अब इतना सुनने के बाद हेनरी उससे कहता है कि पियरे उससे प्यार वार नहीं करता, बल्कि उसका कई और लड़कियों के साथ अफेयर चल रहा है। और अब उसके मुँह से ऐसा सुनने के बाद मैरी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है और अब वो पियरे के पास जाकर जोहरा को वापस हमेशा के लिए भेजने को कहने लगती है। अब पियरे भी यहाँ पर उसकी बात मानकर जोहरा को वापस भेजने का फैसला करता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि जोहरा भी जाने के लिए तैयार तो नहीं थी, लेकिन फिर भी उसके दबाव में आकर उसे जाना पड़ जाता है। और यहाँ पर जोहरा जाने से पहले उससे कहती है कि तुम देख लेना, वो तुम्हें ढूंढते ही तुम्हारे पीछे ही आएगा। अब जोहरा के वहाँ पर ना होने की वजह से मैरी उसके साथ काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करती है। वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि पियरे का उसके बिना मन नहीं लग रहा था और अब इसके बारे में वो हेनरी से भी बात करता है। यहाँ पर हम जान पाते हैं कि हेनरी भी पियरे से मैरी का पीछा छुड़वाना चाहता था, इसलिए वो बोलता है कि उसे जोहरा से प्यार है, वो उसे ऐसे ही नहीं जाने दे सकता। और अब ऐसा सुनने के बाद पियरे भी जोहरा को ढूँढने के लिए चला जाता है, लेकिन जब इस बारे में मैरी को पता चलता है तब से वो परेशान रहने लगती है, क्योंकि पियरे के बिना उसका मन बिल्कुल नहीं लग रहा था। अब काफ़ी लंबे टाइम तक जब मैरी ऐसे ही परेशान रहने लगती है, तब हेनरी उसकी मॉम को वहाँ पर बुला लेता है। अब सारी कहानी जानने के बाद मैरी की मॉम हेनरी से कहती है कि कि वो मैरी को अब नई नई जगह पर घुमाने के लिए लेकर जाए, जिसकी वजह से उसका मन शांत हो जाएगा और धीरे धीरे सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। और अब ऐसा सुनने के बाद हेनरी बिल्कुल वैसा ही करता है, जिसके बाद वो अब मैरी को नई नई जगहों पर लेकर जाना शुरू कर देता है, जिसके बाद अब मैरी भी धीरे धीरे गुजरे हुए कल को भूलने लगती है। लेकिन तभी वो एक दिन पियरे के फ्रेंड से मिलती है और वो मैरी के लिए गिफ्ट भी लाया हुआ था, जो कि मैरी को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ हम जान पाते हैं कि पियरे का फ्रेंड मैरी से अट्रैक्ट हो चुका था, इसलिए वो उससे मिलने के बारे में पूछ लेता है और मैरी भी ये बताने के लिए तैयार होती है। जिसके बाद अब ये लोग पियरे के फ्लैट पर ही मिलते हैं और वहीं पर एक दूसरे के साथ फ़िज़िकल भी होते हैं।
और अब यहीं से इनका अफेयर भी शुरू हो जाता है। वहीं हम दूसरी तरफ़ देखते हैं कि मैरी लेटर के ज़रिए पियरे से बात करने की कोशिश करती है और कुछ टाइम अब गुजर जाने के बाद वो पियरे के फ्रेंड से ब्रेकअप ही कर लेती है। पियरे का फ्रेंड मैरी के साथ काफ़ी ज़्यादा सीरियस हो चुका था, जिसकी वजह से वो सुसाइड कर लेता है। अब कुछ टाइम बीत जाने के बाद पियरे भी मैरी से मिलने के लिए उसके पास आता है। तब उसे उसके फ्रेंड का एक लेटर मिलता है, जिसमें लिखा था कि वो मैरी के बिना नहीं जी सकता, जिसके बाद अब पियरे उन दोनों के काफ़ी सारे फ़ोटोज़ भी देखता है। और इतना सब कुछ जानने के बाद पियरे ही खुद को गिल्ट महसूस कर रहा था, और अब इसीलिए वो मैरी से दूर रहने का डिसाइड कर लेता है। वहीं दूसरी तरफ़ मैरी अब लेटर के ज़रिए उसे मनाने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन पियरे उसका कोई भी जवाब नहीं देता। अब कुछ महीने गुजरने के बाद हम देखते हैं कि मैरी एक बेटे को जन्म देती है, लेकिन ये बच्चा पियरे का था, और अब हेनरी को भी ये बात पता चल जाती है, जिसके बाद वो मैरी और पियरे को एक जगह पर भिजवा देता है, और अब पियरे इन सब के लिए माफ़ी माँगता है। तब उसे हेनरी बोलता है कि उसने मैरी के साथ जो कुछ भी किया, वो उसके साथ वही कंटिन्यू करता ही रहे, क्योंकि हेनरी मैरी को हमेशा के लिए खुश देखना चाहता था, और इसीलिए उसने ऐसा ही किया। और अब काफ़ी वक्त गुजर जाता है और हम देखते हैं कि मैरी की मॉम उससे मिलने के लिए आती हैं। वो मैरी को उसकी फ्रेंड लुइस के बारे में बताती हैं कि जब से लुइस ने पियरे को देखा है, तब से वो उससे प्यार करने लगी है। और इतना सब कुछ सुनने के बाद मैरी के दिमाग में एक आइडिया आता है। तब वो पियरे और लुइस की शादी करवा देती है और उसने ऐसा इसलिए किया ताकि पियरे इसी शहर में रहे, जिसकी वजह से उनका अफेयर कंटिन्यू चलता ही रहे। तब मैरी अपने इस अफेयर के बारे में एक बुक भी लिखती है, जिसको हेनरी पब्लिश करवाता है। और अब इसके बाद हम देखते हैं कि काफ़ी लंबा वक्त गुजर जाता है। तो एक दिन मैरी पियरे से मिलने के लिए आती है और यहाँ हम जान पाते हैं कि पियरे की आँखों में कोई प्रॉब्लम होने की वजह से वो अंधा हो चुका था, लेकिन यहाँ पर लुइस उसका अच्छे से ख्याल रख रही थी। और यहाँ पर मैरी की लिखी हुई बुक बेस्ट सेलिंग बुक बन चुकी थी और इसके बारे में वो पियरे को भी बताती है और वापस अपने घर की तरफ़ निकल पड़ती है और इसी को दिखाते हुए इस मूवी का यहीं पर एंड हो जाता है।